Hello everyone, welcome to ookul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने certificate physical and human geography gc leong के कोर्स को आगे बढ़ाएंगे। चैप्टर 12 में हम लोग हैं। ये पार्ट 1 जो है इस बुक का, जो physical geography का पार्ट है, उसका लास्ट चैप्टर है और हमारे कोर्स का भी ये फिलहाल लास्ट चैप्टर रहेगा। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि अभी फ़िलहाल हम इस कोर्स को, मतलब ये वाला कोर्स तो कंप्लीट हो गया है, लेकिन इस बुक को अभी हम पॉज कर रहे हैं। इसके आगे अभी हम इस कोर्स को कंटिन्यू नहीं करेंगे। पार्ट 1 जो है वो कंप्लीट हो जाएगा इस चैप्टर के साथ, और पार्ट 2 का जो कोर्स है वो डिपेंड करेगा आप लोगों की डिमांड के ऊपर। अगर आप लोगों की अच्छी डिमांड होगी तो उसको भी जल्द से जल्द स्टार्ट कर लिया जाएगा, लेकिन as of now this book will be put on hold. ठीक है, तो चैप्टर आज रहेगा oceans के ऊपर, लास्ट चैप्टर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर ये रहने वाला है। इसको भी हम लोग काफ़ी डिटेल में समझेंगे, जैसे अभी तक हम बाकी अपने चैप्टर समझ, समझते हुए आए हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, कर रहे थे, जिनको पसंद आई है ये, वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज़ का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, अगर उन लोगों को भी कंटेंट हेल्पफुल लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन वगैरह आपसे मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए चैप्टर 12 the ocean. सबसे पहले देखा गया है Exploring the oceans. ठीक है, कि oceans क्या होते हैं। oceans अगर हम हिंदी में बात करें तो oceans होते हैं महासागर। ठीक है, ओशियन समुद्र नहीं है, समुद्र जो होते हैं that are seize, ये उससे भी बड़े होते हैं, इनको बोला जाता है महासागर। ठीक है, oceans जो है कंप्राइज कितना करते हैं, अगर हम 70% यानी कि टोटल अगर हम अर्थ के सरफेस का बात करें तो 70% हमें पता है कि oceans है, या फिर अगर हम एरिया के टर्म्स में बात करें तो 140 मिलियन स्क्वायर माइल्स के आसपास। ठीक, they have tremendous potential waiting to be developed. अब इतने बड़े एरिया में है तो इनका पोटेंशियल भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बड़ा पोटेंशियल है, लेकिन अभी तक इसको डेवलप नहीं कर पाए हैं हम लोग ढंग से, क्योंकि इसमें काफ़ी जो है सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी वगैरह का यूज़ करना पड़ता है। ठीक है, तो इस वजह से इसका जो पोटेंशियल है पूरी तरीके से डेवलप अभी नहीं हो पाया है। इसमें से being a source of food, ठीक है, इसमें काफ़ी ज़्यादा फूड स्टफ्स मिलता है, जैसे कि आप मान लीजिए फिश है, you have the mammals, आपको reptile, salt and other marine food stuffs, ये सारा फूड स्टफ्स मिलता है। जो टाइड्स हैं they can be harness to provide power. ठीक है, यानी कि इससे फूड तो मिलता ही मिलता है, साथ में जो टाइड्स वगैरह होती हैं उसका हम लोग यूज कर सकते हैं पावर के लिए। ठीक है, you might be knowing this term tidal energy. ठीक है, टाइडल एनर्जी का बेसिकली यूज करके इस तरीके के टाइडल पावर प्लांट्स वगैरह लगाए जा सकते हैं जिससे हम लोग बिजली वगैरह का उत्पादन कर सकते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए भी जो है oceans बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Formal oceanographic investigation began only with the British expedition of the Challenger, the first successful world wide deep sea expedition. ठीक है, तो जो फॉर्मल ओशियनोग्राफिक इन्वेस्टिगेशन है वो स्टार्ट हुई है 1873 के आसपास से। ठीक है, जब जो ब्रिटिश एक्सपेडिशन हुआ था बाय द चैलेंजर वो हुआ था, वो पहला successful world wide deep sea expedition था। डीप सी एक्सपेडिशन का मतलब है कि गहरे समुद्र में जाके जो खोज वगैरह की गई थी, जो उसके बारे में पता लगाया गया था, वो इस समय ही किया गया था। तो हम यहाँ पर से कह सकते हैं कि जो ओशियनोग्राफी का फॉर्मल इन्वेस्टिगेशन है वो इस समय शुरू हुआ था। ठीक है, इसके बाद देखते हैं ओशियनोग्राफी। ओशियनोग्राफी क्या है? It is the science of the oceans has become such an important subject in recent years that researches into the deep seas have been conducted by many institutions, universities, government ministries and other international organizations. ठीक है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन चुका है मतलब हाल ही के सालों में। तो इसमें क्या है कि डीप सीज में जो रिसर्चेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा लोगों के द्वारा, या आप कह सकते हैं काफ़ी इस तरीके के institutions, universities, ministries, international organisation द्वारा की जा रही है। The most famous international oceanographic research centre is, is the International Council for the Exploration of the Sea with its headquarters in the Copenhagen. ठीक है, कोपनहेगन में इस तरीके का एक फेमस इंटरनेशनल ओशियनोग्राफिक का रिसर्च सेंटर है। कोपनहेगन कहां पर है? Copenhagen is the capital of Denmark. ठीक है, डेनमार्क एक यूरोपियन कंट्री है, उसकी कैपिटल है ये कोपनहेगन। वहां पर ये एक famous international oceanographic research centre है। ठीक है, Ocean exploration for the observation and recording of oceanographic data is a very expensive matter. Expensive मतलब होता है महंगा, ठीक है, काफी ज्यादा महंगा है। It involves the operation and maintenance of specially equipped vessels in mid ocean for long periods and large scale oceanographic researches are thus best undertaken by international bodies. ठीक है, तो इसका जो मतलब ऑपरेशन वगैरह है या जो आप कह सकते हैं कि मेंटेनेंस वगैरह है, स्पेशली इक्विप्ड वेसल्स चाहिए, ऐसे वेसल्स चाहिए जो पानी के अंदर रह सकें, जो पानी का प्रेशर वगैरह होता है उसको झेल सके लंबे समय तक। इसलिए जो लार्ज स्केल के ओशियनोग्राफिक रिसर्चेज वगैरह होती हैं वो इंटरनेशनल बॉडीज द्वारा ही की जाती है। इंटरनेशनल बॉडीज मतलब हो गया कि जहां पर more than one country involve है, ठीक है, वहां पर इसका यूज किया जाता है। पहले जो एक टेक्नोलॉजी यूज की जाती थी that was your echo sounding technique. ठीक है, इको साउंडिंग टेक्निक को रिप्लेस कर दिया गया है अब radar sounding and electrical echo devices to find the precise depths of ocean floors and map the relief of the oceans. ठीक है, उसको रडार साउंडिंग टेक्निक या आपने एक वर्ड सुना होगा that is known as sonar technique. ठीक है, सोनार टेक्निक का इसमें यूज किया जाता है, ये साउंड नेविगेशन की टेक्निक होती है, इसके थ्रू इसको यूज करते हैं।
और ये किस लिए यूज की जाती है कि हम लोग प्रिसाइज डेप्थ यानी कि कितनी गहराई है ओशन फ्लोर की उसको पता लगा सके। Ocean floor is nothing but जो हमारी ओशन का तल है, ठीक है, जो ओशन का बेस है, जो ओशन का हम कहेंगे कि फ्लोर है, ठीक है, that is known as ocean floor. तो वो कितना डेप्थ पर है, यानी कि जो सी लेवल है, जो समुद्र का लेवल है, समुद्र का तल है, उससे जो उसका बेस है, ठीक है, तो तलहटी है, या हम कह सकते हैं कि जो फ्लोर है उसकी डेप्थ कितनी है। और जो oceans में रिलीफ है, रिलीफ का मतलब है कि कहां पर प्लेन है, कहां पर कोई ट्रेंचेस वगैरह है, मतलब गहराई है, कहां पर कोई, अ, सबमर्ज्ड आपके, अ, बने हुए हैं, रिजेस बने हुए हैं, प्लेट्यूज बने हुए हैं, तो वो सारी चीजें देखने के लिए ये टेक्निक्स का यूज किया जाता है, ठीक। इसके बाद दिखा गया है कि trained frogmen equipped with modern breathing apparatus are employed to gather valuable information from great depths. Frogman क्या होता है, आप लोगों ने देखा होंगे इस प्रकार के जो कभी टीवी वगैरह में आपने जैसे नेशनल ज्योग्राफिक वगैरह है, डिस्कवरी वगैरह, उसमें आपने देखे होंगे कि आपको देखने को मिलते हैं, अ, कुछ ऐसे लोग जो कुछ स्नॉर्कल्स वगैरह लगा के या कुछ जो अलग तरीके के कपड़े वगैरह पहन के अंदर जाते हैं, सी डाइवर्स जिनको बोलते हैं, गोताखोर जो होते हैं ना, उस तरीके के जो लोग होते हैं वो जाते हैं। उनके पास मॉडर्न ब्रीदिंग इक्विपमेंट्स या अपरेटस जो वगैरह मैं बता रहा हूँ, जो आपको स्नॉर्कल्स वगैरह होते हैं, उसको यूज करके वो लोग ग्रेट डेप्थ में डा-, जाते हैं और वहां से कुछ इंफॉर्मेशन वगैरह कलेक्ट करते हैं। Deep sea core samples are obtained by boring for the study of the oceanic deposits, the various kinds of ooze, muds and clays. ठीक है, डीप सी से क्या है कि कोर सैंपल्स लाए जाते हैं, और वो कैसे लाए जाते हैं, बोरिंग करके। बोरिंग मतलब है कि जो ओशन फ्लोर होगा उसमें आप कुछ बोर वगैरह करेंगे, और क्यों करेंगे, ताकि आपको जो ओशन में अलग-अलग प्रकार के डिपॉजिट्स हैं उनके बारे में पता लग सके। अलग-अलग प्रकार के डिपॉजिट्स होते हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर नाम लिखे दिख रहे हैं, ऊड्स है, मड्स है, क्लेज है, ये होते हैं। ठीक है, ये क्या होते हैं इनको आगे मैं आपको समझाऊंगा, ये आगे बुक में दिए गए हैं। इसके बाद कुछ ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग थर्मोमीटर्स हैं and other sensitive instruments can be lowered to any required depth by stationary vessels with laboratory facilities for processing any required data. ठीक है, कुछ ऑटोमेटिक टेम्परेचर रिकॉर्ड वगैरह करने के लिए थर्मोमीटर्स हैं, कुछ और सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह हैं, उनको किसी भी डेप्थ पर, यानी कि जिस भी डेप्थ पर, जिस भी गहराई में उनको उतारने की जरूरत है वहां पर उनको उतारा जाता है। और किसके थ्रू उतारा जाता है, कुछ स्टेशनरी वेसल्स वगैरह होते हैं। ठीक है, जैसे स्टेशनरी वेसल्स वगैरह आप कह सकते हैं, जैसे मान लीजिए कोई सबमरीन है, ठीक है, वो मूव नहीं कर रही है, वो रुकी हुई है, उसके अंदर कोई लेबोरेटरी फैसिलिटीज वगैरह है, तो उस तरीके के इस जो वेसल्स हैं उनके थ्रू इस तरीके के इंस्ट्रूमेंट्स को, इस तरीके के ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग थर्मोमीटर्स को रिक्वायर्ड डेप्थ पर लोअर किया जाता है, वहां से ये डेटा कलेक्ट करते हैं, देन दैट डेटा को जो है वो लेबोरेटरी जो बनाई गई है उसमें प्रोसेस किया जाता है। ठीक है, for the observation and measurement of current flow various kinds of current meters using propellers, vanes और पेंडुलम्स हैव बीन डिजाइन। पहली बात तो ये वर्ड जो है करंट ये ओशन करंट है, ठीक है, ये जो बिजली वाला करंट, इलेक्ट्रिसिटी वाला करंट होता है उस वो नहीं है, उससे कोई लेना देना नहीं है यहाँ पर, ये है ओशन करंट, ठीक। ओशन करंट आप लोगों को पता है कि जो horizontal movement of the water है, ठीक है, that is your current, उसके बारे में आगे हम लोग इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। तो उसके लिए मतलब करंट को ऑब्जर्व करने के लिए, उसको मेजर करने के लिए कुछ अलग-अलग करंट मीटर्स यूज किए जाते हैं, जिनमें प्रोपेलर्स हैं, जिनमें कुछ वेन्स लगे होते हैं, पेंडुलम्स वगैरह लगे होते हैं। Sealed bottles and other floating objects containing instructions for reporting their precise time and place of discovery are released in large numbers to compute the rate and direction of drift and current flow. तो इस तरीके के कुछ और भी डिवाइसेज हैं, सील्ड बॉटल्स हैं, कुछ और फ्लोटिंग ऑब्जेक्ट्स हैं जिनको यूज किया जाता है ताकि हम रेट और डायरेक्शन ऑफ ड्रिफ्ट और करंट फ्लो को पता लगा सकें। With all these modern techniques at the disposal of the oceanographers, our knowledge of the mysteries of the ocean is greatly increased. तो इस तरीके के जो मॉडर्न टेक्निक्स, जो आधुनिक तकनीक का यूज किया जा रहा है ओशियनोग्राफर्स द्वारा, उसकी वजह से जो oceans की मिस्ट्री है, या हम कहेंगे जो महासागरों का रहस्य है, उसके बारे में हमारा जो ज्ञान है, जो हमारा नॉलेज है, वो काफी बड़ा है। But still there is much to be discovered. लेकिन अभी भी ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने सारी जानकारी हमें मिल गई है, अभी भी हमें काफी सारी जानकारियां ऐसी हैं जो पता करना या हमें जिसका खोज करना, जिसके बारे में जानना अभी भी हमें बाकी है, ठीक है। चलिए, ये तो एक जनरल डिस्कशन हो गया oceans के बारे में। इसके बाद हम आगे देखते हैं Relief of the oceans, कि रिलीफ क्या होता है, ठीक है। जो मैंने आपको पीछे बताया कि रिलीफ वगैरह को मेजर करने के लिए उसके बारे में भी इस तरह की रिसर्चेस की जाती हैं। तो रिलीफ्स में हम लोग देखेंगे कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होता है, Continental Slope क्या है, what is the ocean floor, the abyssal plain, deep trenches वगैरह, ये सब चीजें क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। तो Relief of the Ocean क्या है, देखिए, the ocean basins are in many way similar to the land surface, ठीक। अब जैसे कि आपको पता है कि कोई भी लैंड है, ठीक है, लैंड सरफेस के ऊपर क्या है कि हर जगह प्लेन तो है नहीं, ठीक है, कहीं पर प्लेन है, कहीं पर प्लेट्यूज है, कहीं पर पहाड़ है, कहीं पर वैलीज है, तो उस तरीके की ही चीजें जो है वो समुद्र के अंदर भी होती है। और हमें वो ऐसे क्यों नहीं दिखती है, क्योंकि वो सारे का सारा पानी के अंदर है। अब जो पानी के अंदर अगर जाएगा तो उसको ये चीजें दिखाई देंगी, ठीक है। वहां पर submarine रिजेस है, प्लेट्यूज है, कैनियंस है, प्लेन्स है, ट्रेंचेस है, ये सारी सारी चीजें, ठीक है। इनका जो सेक्शन है वो नीचे आपको डायग्राम में दिखाया गया है, एक बार उसको देख लेते हैं जल्दी से, थोड़ा सा समझ में आ जाएगा हमें। ये देखिए, अगर हम बात करें, हमें तो केवल सिर्फ अगर हम देखेंगे तो हमें तो ये वाला पोर्शन दिखाई देगा, तो हमें तो लगेगा सब कुछ प्लेन है, ठीक है। लेकिन इसके अंदर आप देखेंगे तो इस तरीके की अलग-अलग चीजें हैं। यहाँ पर आपको submarine ridge दिख रही है, ठीक है, यहाँ पर कुछ माइनर trench है, मतलब एक छोटा सा इस तरीके का डीप trench गड्ढा सा है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक ocean deep है, यानी कि एक बहुत बड़ा trench है। तो इस तरह की चीजें जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। यहाँ पर आप तरीके से कह सकते हैं कि एक हाईलैंड सा रीजन है, यहाँ पर कुछ प्लेट्यूज वगैरह है, इस तरह की चीजें यहाँ पर है। कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, then we have the continental slope, everything is there, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं एक एक करके, ये क्या चीजें हैं जो यहाँ पर दी गई हैं।
सबसे पहला है कॉन्टिनेंटल शेल्फ। कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या होता है देखिए, this is in fact the seaward extension of the continent from the shore line to the continental edge marked approximately by the 100 fathom, that is 600 feet isobath. ठीक है, आइसोबाथ क्या होता है? आइसोबाथ ऐसी लाइंस होती हैं जिनकी डेप्थ, मतलब ऐसी लाइंस जो ऐसे पॉइंट्स को ज्वाइन करती हैं जिनकी डेप्थ जो है वो सी लेवल से सेम होती है। ठीक है, समझ गए आप कि सी लेवल जो है यानी कि जो समुद्र का लेवल है, समुद्र तल है, उसके नीचे, उसके अगर हम डेप्थ में जाएं तो ऐसे पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन जिनकी डेप्थ सी लेवल से सेम है उसको बोला जाता है आइसोबाथ। ठीक, तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या है? कॉन्टिनेंटल शेल्फ कुछ नहीं है, जो कॉन्टिनेंट्स है उनका सीवर्ड एक्सटेंशन है, यानी कि समुद्र की तरफ को उनका एक्सटेंशन है शोर लाइन से। शोर लाइन मतलब जो तट होता है वहां से, ठीक है, वहां से लेकर कहां तक, जो कॉन्टिनेंटल एज है वहां तक। ठीक, the continental shelf is thus a shallow platform. ये एक शैलो प्लेटफॉर्म है, यानी कि बहुत ज्यादा गहरा ये नहीं होता है, जिसकी जो विड्थ है वो वेरी करती है from few miles in the North Pacific of the continent of North America. ठीक है, कि अगर हम नॉर्थ पैसिफिक ओशन में बात करें नॉर्थ अमेरिका के कॉन्टिनेंट से, तो वहां पर इसकी जो विड्थ है, विड्थ मतलब एक तरीके से चौड़ाई जो है वो कुछ मील की है, to over 100 miles of north west Europe. ठीक है, और अगर हम नॉर्थ वेस्ट यूरोप के पास देखें तो इसकी जो चौड़ाई है वो बहुत ज्यादा है, 100 माइल्स है। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो विड्थ है कॉन्टिनेंटल शेल्फ की वो all over the world same नहीं है। वो इतने से पढ़ के हमें समझ में आ गया कि कहीं पर ज्यादा है कहीं पर कम है। कुछ प्लेसेस जहां पर एक्सट्रीमली माउंटेनियस है, जैसे कि द रॉकी माउंटेन है, द एंडीजियन कोस्ट है, the continental shelf may be entirely absent. वहां पर ऐसा भी हो सकता है कि कॉन्टिनेंटल शेल्फ बिल्कुल भी प्रेजेंट ही ना हो। ठीक, of broad lowland coast like those of the Arctic Siberia, a maximum width of 750 miles has been recorded. तो 750 मील तक की विड्थ भी हो सकती है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज्यादा ये विड्थ है। ठीक है, और a width of 20 to 100 miles is generally encountered. मतलब अगर जनरली आप कहीं पर भी इस तरीके की कॉन्टिनेंटल शेल्फ वगैरह देखेंगे किसी भी कोस्ट के पास, तो लगभग 20 से 100 मील की जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ की विड्थ है वो एक जनरल है। बाकी कहीं कहीं पर ज्यादा भी हो सकती है, 100 माइल्स, 750 माइल्स तक भी हम लोग देख रहे हैं आर्कटिक साइबेरिया के पास। और कहीं कहीं पर जहां पर रॉकी माउंटेन्स वगैरह है, जैसे कि एंडीज है या फिर रॉकी माउंटेन वगैरह है, तो वहां पर ये एब्सेंट भी हो सकती है बिल्कुल। ठीक, the angle of the slope is also variable. जो स्लोप का एंगल है वो भी वेरिएबल है। And is normally least where the continental shelf is widest. जहां पर कॉन्टिनेंटल शेल्फ सबसे ज्यादा चौड़ा होगा वहां पर यह एंगल सबसे कम होगा। ठीक है, और a gradient of 1 in 500 is common to most continental shelves. तो मोस्ट कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो है वहां पर एंगल कितना है या ग्रेडियंट कितना है, 1 इन 500। 1 इन 500 का मतलब होता है कि 500 अगर हम आगे बढ़ रहे हैं तो 1 का क्या आ रहा है, डिप आ रहा है। मैं इसको समझाता हूं आपको, चलिए आगे डायग्राम बना के देखते हैं। फिलहाल आप जैसे यहां पर ये समझ सकते हैं जो विड्थ की बात हो रही है वो ये चीज थी। विड्थ क्या थी, दिस वाज योर विड्थ। यहां से आपका कॉन्टिनेंटल जो ये है शेल्फ, ये विड्थ है, ठीक है। पहले तो आप यहां पर ये समझ जाइए कि विड्थ क्या होती है। This is width, this is width of continental shelf, ठीक है, ये विड्थ है। इस बात को आप समझिए। फिर मैं आपको ये समझाता हूं कि ये एंगल का क्या बारे में क्या बताया गया है, ठीक है ना। एंगल देखिए, अब ये Continental Shelf इस तरीके से है, तो ऐसे करके जो ये वाला लाइन है, ठीक है, ये एंगल की बात हो रही है। This is the angle what we are talking about, ठीक है। अब आप समझ सकते हैं कि ये जितना ज्यादा आगे की तरफ को होगा, यानी कि ये चीज क्या हो गई, दिस अगेन बिकम योर, ये विड्थ हो गई Continental Shelf की, ठीक है ना। तो विड्थ जितनी ज्यादा होगी आप उतना समझ सकते हैं कि एंगल क्या होगा, कम होगा, ठीक है। और वन इन फाइव हंड्रेड का मतलब है कि अगर ये वाला जो रीजन है, ये वाली जो मतलब विड्थ है, ठीक है, इसको ऐसे दिखाते हैं, अगर ये विड्थ फाइव हंड्रेड है, ठीक है, तो जो ये डेप्थ आ रही है, ये डेप्थ जो आ रही है, this is one, this is one in five hundred, ठीक है। तो जो ये एंगल बनेगा this is one in five hundred, मतलब अगर किसी को थोड़ा बहुत मैथ्स का इतना तो आई थिंक नॉलेज आप लोगों को होगा, ट्रिग्नोमेट्री में एक एंगल होता है दैट इज टेन थीटा, ठीक है। अगर इस एंगल को मैं थीटा से डिनोट करूं तो tan theta is one by five hundred, ठीक है, because tan theta is nothing but your perpendicular by base. तो tan theta one by five hundred मतलब हो गया gradient of, this denotes gradient of one in five hundred, ठीक है, कि अगर हम पांच सौ आगे बढ़ रहे हैं तो जो डेप्थ आ रही है वो वन की आ रही है, that means your one by five hundred, ठीक है, this is your tan theta, ठीक है। समझ गए इस बात को आप, बहुत आसान है समझने के लिए। और ये बात आप यहां से समझ सकते हैं कि जितनी ज्यादा विड्थ होगी, जितनी ज्यादा विड्थ होगी उतना ही एंगल कम होगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं इसको क्या लिखा गया है, यहां तक हम बात समझ चुके हैं। इसके बाद many regard the continental shelf as part of the continent submerged due to the rise in the sea level, ठीक है। मैनी रिगार्ड मतलब बहुत सारे लोगों का या बहुत सारे इस तरीके के जो ज्योग्राफर्स हैं, जो ओशियनोग्राफर्स हैं, उनका ये मानना है कि ये जो Continental Shelf है ये किसका पार्ट है, ये कॉन्टिनेंट का ही पार्ट है, जो क्या हो चुका है, सबमर्ज हो चुका है। सबमर्ज हो चुका है मतलब पानी के अंदर ये डूब चुका है। पहले ये पानी के बाहर होगा और अब ये पानी के अंदर डूब चुका है। कब? जब सी लेवल क्या हुआ, राइज हुआ। कैसे? जब close of the ice age, ठीक है, जब आइस एज का मतलब अंत हो रहा था, जब टेम्परेट लेटिट्यूड्स पर क्या हुआ कि टेम्परेचर बढ़ा, जब क्लाइमेट वार्मर हुआ तो आइस मेल्ट हुई, और आइस मेल्ट होने से क्या हुआ कि सी लेवल जो था वो सेवरल हंड्रेड फीट तक बढ़ गया, ठीक है। और सेवरल हंड्रेड फीट तक टेम्परेचर अगर बढ़ेगा, सेवरल हंड्रेड फीट तक अगर वाटर का लेवल बढ़ेगा, तो क्या है कि जो एरिया पहले पानी के बाहर था, यानी कि पहले वो कॉन्टिनेंट का रीजन था, अब वो पानी के अंदर डूब गया, ठीक है। तो that is only become a continental shelf, मतलब कुछ ओशनोग्राफर्स या ज्योग्राफर्स का इस तरीके का मानना है। Some smaller continental shelf could have been caused by wave erosion where the land is being eroded by the sea as shown in figure ninety three, ठीक है। फिगर 93 में एक चीज दिखाई गई है कि कुछ जो छोटे कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स हैं, ठीक है, वो वेव इरोजन से भी बने हो सकते हैं। इरोजन का मतलब क्या है, हम लोग पिछले चैप्टर में जो हमारा लास्ट टू लास्ट चैप्टर था जहां पर हम लोग कोस्टल लैंडफॉर्म्स के बारे में बात कर रहे थे, वहां पर हमने देखा था कि इरोजन की वजह से भी जो है इस तरीके का कोई अगर क्लिफ वगैरह है वो टूटती है तो उसका जो मटेरियल वगैरह है वो हटेगा, जिसमें हमने बात करी थी वेव कट प्लेटफॉर्म वगैरह की, ठीक है ना। तो वेव कट प्लेटफॉर्म इस तरीके से अगर बनता है तो वो भी मतलब एक पार्ट हो सकता है कॉन्टिनेंटल शेल्फ का, कुछ लोगों का ये भी मानना है, ठीक है। बाकी कुछ लोग ये भी मानते हैं कि such shelves might have been formed by the deposition of land derived और river borne materials on the offshore terrace, ठीक है। कुछ लोगों का यह मानना है कि इरोजन की वजह से होता है, कुछ लोगों का यह मानना है कि जो ऑफशोर टेरेस वगैरह है वहां पर जो डिपोजिशन हो रहा है, ठीक है, ऐसा डिपोजिशन ऐसे मटेरियल्स का जो रिवर द्वारा लाया गया है या जो लैंड के द्वारा आया है उसकी वजह से, ठीक है, तो वो जो मटेरियल वहां पर इकट्ठा हुआ है ऑफशोर टेरेसेस में, that has become the part of the continental shelf, ठीक है। इसको थोड़ा सा डायग्राम में हम देख लेते हैं। ये 93 और 94 डायग्राम नेक्स्ट पेज में आप लोगों के लिए दिया हुआ है। ये देखिए, पहले ये क्या था, ये ओरिजिनल प्रोफाइल इस तरीके की बनी थी। अब ये पूरा का पूरा जो मटेरियल है ये इरोड होकर आप कह सकते हैं कि यहां पर इकट्ठा हो गया, ठीक है, इकट्ठा हो गया यहां पर। तो इकट्ठा होने की वजह से क्या था, मतलब इकट्ठा क्या हो गया, ये पूरा का पूरा मटेरियल यहां से हट गया एक तरीके से आप कह सकते हैं। तो ये वाला रीजन जो पहले ऐसा होगा पूरा का पूरा, अब ये वाला रीजन हट गया तो यहां पर ये जो पार्ट बन गया दिस इज कॉन्टिनेंटल शेल्फ, ठीक। सिमिलरली अगर हम बात करें इस तरीके का रीजन अगर यहां पर ये इकट्ठा हो जाता है ऑन दी ऑफशोर टेरेस, तो ये वाला रीजन जो आपका है दिस विल बिकम, अगर हम इस रीजन की बात करें तो this will become your continental shelf, ठीक है ना। कॉन्टिनेंटल शेल्फ क्या बन जाएगा, ये वाला रीजन बन जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि डिपोजिशन से भी बना हो सकता है, इरोजन से भी बना हो सकता है, और या फिर जो आइस एज की वजह से, यानी कि जो आइस एज खत्म जब हुई, जब टेम्परेचर बढ़ा, जब क्लाइमेट थोड़ा सा गर्म हुआ, वार्म हुआ, तो उसकी वजह से जो सी लेवल बढ़ा है उसकी वजह से भी हो सकता है। मतलब it could be a part of continent, it could be form due to erosion activities, it could be form due to depositional activities. तो ये सारी की सारी जो थ्योरी है वो वैलिड है, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं। Continental shelves are of great geographical significance for the following reasons. इनकी ज्योग्राफिकल सिग्निफिकेंस क्या है या ज्योग्राफिकल या जिसको हम कहते हैं भौगोलिक महत्वता क्या है, कुछ रीजंस यहां पर दिए गए हैं वो देखते हैं। पहला है their shallowness enables sunlight to penetrate through the water which encourages the growth of minute plants and other microscopic organisms. इनकी शैलोनेस, शैलोनेस मतलब ये बहुत ज्यादा गहरे तो है नहीं, ठीक है, जो इनकी कम गहराई है उसकी वजह से क्या होता है कि जो सनलाइट है वो इनके थ्रू पेनिट्रेट करती है, और सनलाइट अगर पेनिट्रेट करेगी तो कुछ माइन्यूट प्लांट्स वगैरह है, कुछ माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स वगैरह है जो वहां पर ग्रो कर सकते हैं। They are thus rich in plankton on which millions of surface and bottom feeding fishes thrive. तो वहां पर काफी ज्यादा प्लैंक्टन्स वगैरह होंगे, ठीक है, और जो प्लैंक्टन्स का कौन यूज करेगा, जो फिश वगैरह है वो।
The continental shelves are therefore the richest fishing grounds in the world. ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो बढ़िया फिशिंग ग्राउंड्स हैं वो कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स ही हैं। ठीक है, डीप सी oceans वगैरह में इस तरीके की फिशिंग वगैरह अच्छी नहीं है। फिशिंग ग्राउंड जो बेटर है वो कहां पर है, ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ्स में। उसका रीजन क्या है, क्योंकि वहां पर प्लैंक्टन्स वगैरह ज्यादा है। अब मछलियां कहां पर होंगी, जहां पर उनको खाना मिलेगा, तो वहां पर इस तरीके के प्लैंक्टन्स वगैरह है तो वहां पर मछलियां रहती है, इसलिए वहीं पर बहुत बढ़िया फिशिंग ग्राउंड भी बनता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है the Grand Banks of Newfoundland. Newfoundland हमने पिछले चैप्टर में भी देखा था, the North Sea and the Sunda shelf. ठीक, इसके बाद जो इसकी अगली सिग्निफिकेंस है वो है कि their limited depth and gentle slope keep out cold undercurrents and increase the height of tides. ठीक है, कि इनकी डेप्थ लिमिटेड है और एक जेंटल स्लोप है। जैसे मैंने आपको दिखाया कि वन इन फाइव हंड्रेड का जो स्लोप है वो एक जेंटल स्लोप है, बिल्कुल स्टीप स्लोप एकदम से नहीं है। ठीक है ना, तो उसकी वजह से क्या है कि ये जो कोल्ड अंडर करंट्स है, ठीक है, उसको दूर रखता है क्योंकि वहां पर अंडर करंट्स नहीं आ सकते, और जो हाइट ऑफ द टाइड्स है उसको ये बढ़ाता है। तो this sometimes hinders the shipping and other marine activities since ship can only enter and leave port on the tide. ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होगा कि जो शिपिंग वगैरह है उसको थोड़ा सा हिंड्रेंस मिलेगी, मतलब एक बाधा पहुंचेगी, अदर मैरीन एक्टिविटीज को थोड़ा सा बाधा पहुंचेगी। क्यों? क्योंकि शिप्स वगैरह जो है वो एंटर कर सकते हैं या फिर लीव कर सकते हैं पोर्ट को जब टाइड होगा तभी। क्योंकि इस तरीके का अगर मैंने आपको पहले भी ये चीज हम लोग बात करते आए हैं, जहां पर हम लोगों ने emergent coast line, submergent coast line की बात की थी, तो वहां से भी आप इस कंसेप्ट को समझ सकते हैं कि जहां पर अगर कॉन्टिनेंटल शेल्फ ज्यादा होगा, मतलब ज्यादा, बहुत ज्यादा वाइड होगा, वहां पर शिप्स वगैरह उतनी आसानी से नहीं आ सकते। ठीक है, वो फिर टाइड वगैरह का ही यूज करके ही आ सकते हैं। तो most of the world's greatest sheep sea ports including Southampton, London, Hamburg, Rotterdam, Hong Kong and Singapore are located on continental shelves. ठीक है, तो इसकी वजह से फायदा क्या है कि टाइड्स वगैरह की हाइट बढ़ जाती है, तो फिर यहां पर इस तरीके की चीजें जो है वो मूव कर सकती हैं, मतलब जो शिप्स वगैरह है वो आ सकते हैं। ठीक है, ये इसके सिग्निफिकेंस हो गए। इसके बाद एक अगला फीचर है, अगला रिलीफ है, that is your continental slope. Continental slope क्या है, देखिए, at the edge of the continental shelf, यानी कि जहां पर कॉन्टिनेंटल शेल्फ खत्म होगा वहां पर एब्रप्ट चेंज है ग्रेडियंट का to about one in twenty, forming the continental slope. ठीक है, इसको डायग्राम में आप देखिए क्या चीज है, ये देखिए जहां पर ये कॉन्टिनेंटल एज है, यानी कि जहां पर ये शेल्फ खत्म हो रहा है वहां से इस तरीके का एकदम से डीप आ रहा है। ठीक है, यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि डिप आ रहा है, तो that is only known as your continental slope. यानी कि अगर मैं आपको उसको नीचे डायग्राम में समझाऊं, जैसे यहां तक तो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है, यहां तक आप देख सकते हैं कि इसका जो ग्रेडियंट है वो बहुत ही कम है या फिर स्लोप जो है वो काफी जेंटल है। इसके बाद एकदम से क्या होगा, ये ऐसे डिप हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं इसको ऐसे दिखाऊं, ऐसे डिप हो जाएगा एकदम से।
ठीक है, ऐसे। तो यहाँ पर क्या होगा कि आप एंगल आप समझ सकते हैं, दिस एंगल विल बिकम ये वाला, जैसे कि अगर ये वाला एंगल हमारा थीटा था तो ये वाला एंगल हमारा हो गया सपोज करिए फाई, ठीक है, and this phi is nothing but tan phi will be equal to one by twenty, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा हो जाएगा, this angle will be very much high as compare to this theta, ठीक है ना। तो ये चीज यहाँ पर बताई गई है कि जो एब्रप्ट डिप आ रहा है that is your continental slope, ठीक। इसके बाद अगला हो जाएगा deep sea plain. Deep sea plain मतलब जो समुद्र के बीचों बीच में जाके अब एक प्लेन एरिया आ रहा है वो, ठीक है। This is the undulating plain lying two to three miles below the sea level. समुद्र के जो लेवल है, जो समुद्र का तल है, उससे दो से तीन मील नीचे होगा और ये कवर करेगा generally two third of the ocean floor, generally termed the abyssal plain. इसको अबाइसल प्लेन भी बोला जाता है। एनसीईआरटी में हम लोगों ने इसको deep-sea plain नाम से भी पढ़ा है, अबाइसल प्लेन के नाम से भी पढ़ा है, ये चीज सेम है, ठीक है। It was once thought to be featureless but modern sounding devices reveal that the abyssal plain is far from being level, ठीक है। मतलब बहुत समय तक इस तरीके की चीजें जो है मानी जाती थी, सोची जाती थी कि ये जो अबाइसल प्लेन है ये वाकई में प्लेन होगा, इसमें और कोई फीचर्स नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन जो हमारी मॉडर्न साउंडिंग डिवाइसेस हमने यूज करे हैं उसके थ्रू हमें पता लगा है कि ये जो अबाइसल प्लेन या जो deep-sea plain है, they are far from being level, यानी कि ये लेवल नहीं है, ये बिल्कुल समतल नहीं है। They have extensive submarine plateaus है, इसमें रिजेस हैं, ट्रेंचेस हैं, बेसिन्स हैं एंड ओशियनिक आइलैंड्स हैं जो राइज करते हैं above the sea level in the midst of the oceans. जैसे कि हम लोगों ने ये दो एग्जाम्पल जो दिए हुए हैं वो देखे हैं, ठीक है। कहां पर है ये? अटलांटिक ओशन में आप लोगों को अगर ध्यान होगा हमने अजोर्स भी देखा है, हमने एसेंशन भी देखा है। एसेंशन के साथ अगर आप लोगों को याद हो तो हमने सेंट हेलिना भी देखा है, ठीक है। तो ये तरीके के जो चीज़ें हैं, इसीलिए मैं आप लोगों को रोज ये चीज़ बोल रहा हूँ, समझा रहा हूँ कि जिस तरीके से मैप वगैरह का हम लोग बीच बीच में यूज़ करते हैं वो एक अच्छी टेक्निक है, ठीक है। उससे आप लोगों को चीज़ें जो है, जैसे मैंने अब यहाँ पर ये चीज़ बोली, जिन लोगों ने वो आइलैंड्स वाला मैप देखा होगा, खैर हमने ये दो आइलैंड्स के बारे में तो जब वॉल्केनो का चैप्टर पढ़ रहे थे हम लोग वहां पर भी बात की थी, लेकिन अगर वो तो खैर चलिए काफ़ी पुराना चैप्टर हो गया, लेकिन जिसने हाल ही में जो पिछला हमारा चैप्टर था अबाउट द आइलैंड्स, वहां पर हम लोगों ने इन आइलैंड्स की बात की थी। On the Atlantic Ocean Azores था, then we have the Ascension Islands, Saint Helena जहां पर हमने बात की थी। तो जिन लोगों ने अगर वो लेक्चर देखा है तो जैसे ये वर्ड यहाँ पर आए तो उनके माइंड में वो पिक्चर फिर से क्लिक हुई होनी चाहिए, ठीक है। एंड आई होप कि अगर आप चीज़ों को सिंसियर होकर पढ़ रहे हैं, चीज़ें समझ रहे हैं, अगर देख रहे हैं, तो आप लोगों के माइंड में वो पिक्चर वगैरह ज़रूर क्लिक होगी। और वही मेरा मकसद है, उस तरीके के मैप वगैरह का जो वर्क है उसको करने का मकसद यही है कि चीज़ें आप लोगों के माइंड में बिल्कुल अच्छे से और एकदम तुरंत क्लिक करें, ठीक है।
तो इसी तरीके का जो मैप वर्क है अभी हम आगे एक्सटेंसिव तरीके से बिल्कुल एक कोर्स के फॉर्म में Geography थ्रू मैप्स में स्टार्ट करेंगे बहुत जल्द, ठीक है। उसको लेकर आप लोगों की डिमांड अच्छी खासी है तो वो भी करेंगे, लेकिन फिलहाल जो चीज़ हमने यहाँ पर अभी तक पढ़ी है वो एटलीस्ट आप लोगों को ध्यान रहनी चाहिए, ठीक है। तो ये बात हम समझ गए कि जो deep-sea plain या जो Abyssal plain है वो प्लेन नहीं है, ठीक है। अपने आप में अगर हम कहें तो वो प्लेन नहीं है, उसमें काफी तरीके के इस तरीके के फीचर्स वगैरह हैं कि सबमरीन प्लेट्यूज हैं, रिजेस हैं, ट्रेंचेस मतलब गड्ढे वगैरह हैं, बेसिन्स हैं, ठीक है, ओशनिक आइलैंड्स वगैरह भी उसमें है। इसके बाद अगर हम बात कर लेते हैं ocean deeps की। ocean deeps का मतलब क्या है? These are the long narrow trenches that plunge as great ocean deeps to a depth of 5000 fathoms और 30,000 फीट, ठीक है। यानी कि एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ये खाई है, जिसको खाई बोला जाता है ना, ये खाई है, ठीक है। या देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ये प्लेन मान लीजिए आप, अब इस प्लेन में आप देख सकते हैं कितना बड़ी ये गहराई है, ठीक है। तो ये आपके एक तरीके से क्या हो गई, this is your oceanic deep, ठीक है, यानी कि डीप ट्रेंचेस जिनको बोला जाता है। तो contrary to our expectation most of the deepest trenches are not located in the midst of the ocean. अब हमें ये लग सकता है, ठीक है, हमारी एक्सपेक्टेशन है, हमारी ये उम्मीद हो सकती है कि कुछ जो डीपेस्ट ट्रेंचेस हैं वो कहां पर पाए जाएंगे, ओशन के मिड में होने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। They are most often found close to the continents, ठीक है, particularly in the Pacific Ocean. Pacific Ocean में कॉन्टिनेंट्स के पास इस तरीके की डीप ट्रेंचेस जो है वो पाई जाती हैं, ठीक है। और स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं जो पैसिफिक ओशन का जो ईस्टर्न साइड है, यानी कि जो अमेरिकन कॉन्टिनेंट है उसका जो वेस्टर्न साइड है, वहां पर इस तरीके की डीप ट्रेंचेस वगैरह बहुत ज्यादा है, ठीक है, where several deep trenches have been sounded, ठीक है। The greatest known ocean deep is the Mariana Trench near Guam Island, which is more than 36,000 feet deep, ठीक है। mariana trench आप लोगों ने नाम सुना होगा, ठीक है। सबसे ज्यादा ये डीपेस्ट trench है गुआम आइलैंड्स के पास पाई जाती है, ये भी पैसिफिक ओशन में ही है। And we can see from this that the ocean trenches are greater in magnitude than the highest mountains on the land. Land पर अगर हम हाईएस्ट माउंटेन की बात करें तो हमें पता है कि हाईएस्ट पीक कौन सा है, माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट की अगर हम बात करें तो 8,848 मीटर, ठीक है, 8848 मीटर की हाइट अगर हम उसको कन्वर्ट कर लें फीट में तो this comes out to be 29,028 feet. और उसके अगर हम कंपैरिजन में बात करें तो जो trench है वो ज्यादा गहरी है, ठीक है। इसके बाद कुछ other notable, notable oceans deep और भी हैं, जैसे कि Mindanao deep है 35,000 फीट पर, tonga trench है 31,000 फीट पर, और जो Japanese trench है 28,000 फीट पर। ये सारे के सारे कहां पर है, पैसिफिक ओशन में, ठीक है। तो आज इसको इतना ही रखते हैं हम लोग।
इसमें जो आगे ओशनिक डिपॉजिट्स के बारे में है, जो मैंने आपको वर्ड बताए थे, that is your ooze क्या होता है, मड क्या है, क्ले क्या है, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। आगे हम लोग चल के बात करेंगे सैलिनिटी ऑफ the ocean को लेकर, यानी कि जो उसमें नमक वगैरह होता है उसके बारे में, टेम्परेचर के बारे में बात करेंगे, टेम्परेचर ऑफ द ocean, फिर कुछ movement of the ocean currents के बारे में हमने बात करनी है कि अटलांटिक ओशन का मूवमेंट कैसा है, पैसिफिक ओशन का मूवमेंट कैसा है, इंडियन ओशन का मूवमेंट कैसा है, ये सारा का सारा हम लोग बात करेंगे इस चैप्टर में। तो ऑलमोस्ट मैं कहूँगा कि I expect कि अराउंड तीन लेक्चर के आसपास और लगेंगे इस चैप्टर को कंप्लीट करने में, लेकिन तीन चैप्टर में मतलब ये कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम थोड़ा समय के लिए इस बुक को जो है विराम देंगे। कोर्स तो ये कंप्लीट हो जाएगा क्योंकि कोर्स हमने आप लोगों को पहले ही बताया था, this is only the course of part one, जहां पर हम लोगों ने फिजिकल वाला जो पार्ट है इसका वो कंप्लीट कर लिया है। जो इसका बाकी क्लाइमेटोलॉजी और वेजिटेशन वाला पार्ट है वो हमारा सेकंड पार्ट रहेगा, इस बुक का सेकंड पार्ट है वो, तो उसको सेकंड कोर्स में ही हम लोग लेके चलेंगे। लेकिन फिलहाल इस कोर्स को जो है आगे अभी नहीं बढ़ाया जाएगा, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। इस बुक को हम लोग फिलहाल यहीं पर पॉज करेंगे और कुछ और कोर्स जो ज़्यादा डिमांड पे है उसको स्टार्ट किया जाएगा। और अगर आप लोगों की डिमांड इसको लेकर भी अगर अच्छी रहेगी, ठीक है, तो फिर इसको वापस से रिज्यूम कर लिया जाएगा, उसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन इसके लिए आप लोगों का सपोर्ट, आप लोगों के साथ की ज़रूरत है। तो जितना ज़्यादा आप लोगों का डिमांड इस कोर्स को लेकर है, अगर आप लोग चाहते हैं कि इस बुक को आगे कंटिन्यू किया जाए तो आप लोग अपनी डिमांड जो है वो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन के थ्रू या फिर टेलीग्राम का जो हमारा ग्रुप है उसके थ्रू या फिर ईमेल के थ्रू, जहां पर भी हो सकता है, आप अपनी जो एक प्रेजेंस है, अपना जो एक डिमांड है उसको आप नोट करवाइएगा, ताकि जितनी ज़्यादा डिमांड इस पर आएंगी फिर उस तरीके से इस कोर्स को आगे रिज्यूम किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिलहाल अगले लेक्चर में हम लोग इस चैप्टर को जो है वो ओशनिक डिपॉजिट से आगे बढ़ाएंगे। तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is ookul G S U P S C discussion forum, इसको ज्वाइन करके आप पूछ सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी इस पूरे के पूरे वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहाँ पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल रहे हैं। साथ ही नोट्स और क्विजेस भी आप लोगों के लिए बहुत जल्द वहाँ पर अपडेट कर दिए जाएंगे, ताकि आप लोग वीडियोस के थ्रू पढ़ सकें, नोट्स के थ्रू आप लोग क्विकली रिवाइज कर सकें और क्विजेस के थ्रू आप लोग अपनी प्रिपरेशन, अपनी तैयारी को असेस कर सकें। कोर्स परचेस करने संबंधी अगर आप कोई टेक्निकल क्वेरी फेस करते हैं तो आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. बाकी हमसे ज़्यादा कांटेक्ट करने के लिए अगर आप कोई भी बात पूछना चाहें, कुछ भी बताना चाहें, तो उसके लिए आप हमसे हमारी ईमेल आईडी के थ्रू भी कांटेक्ट कर सकते हैं, that is support at the rate ookul dot C O. बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं।
Thanks for watching till the end. आप हमारे अदर कोर्सेज को इन प्लेलिस्ट्स के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ताकि आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपने कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।